नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नवीन और आपका the GS time YouTube channel में स्वागत है। अगर आपको रूपक अलंकार को पहचानने में दिक्कत होती है तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए। अगर आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देख लेंगे तो मेरा हंड्रेड परसेंट की गारंटी है कि आप रूपक अलंकार को बहुत ही आसानी से पहचान लेंगे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं।
रूपक अलंकार को पहचानने का सबसे बढ़िया तरीका यह है कि अगर कोई भी काव्य हो तो उसको आप पढ़ेंगे तो उसमें एक रूपी शब्द जरूर छिपा रहेगा। इसी रूपी शब्द से पहचाना जाता है कि इसमें रूपक अलंकार है। यही पहचानने का तरीका है। चलिए एक उदाहरण द्वारा इसको समझते हैं। मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हूँ। यहाँ पे देखिए चंद्र खिलौनों, तो चंद्र मतलब चंद्रमा, खिलौना मतलब खिलौना, तो यानी बालक है वो कह रहा है कि मैया मुझे चंद्रमा रूपी खिलौना चाहिए, यानी कि जो चंद्रमा ऊपर है उसी के समान हमें खिलौना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे रूपक अलंकार हो गया। क्यों? क्योंकि इसमें रूपी शब्द छिपा हुआ है। कहाँ पे? चंद्र और खिलौने के बीच में रूपी शब्द छिपा हुआ है। इस तरह से आप पहचान लेंगे रूपक अलंकार है। एक अलग उदाहरण से समझते हैं। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, तो यहाँ पे देखिए राम रूपी धन, राम रूपी रतन, यहाँ पे भी देखिए रूपी शब्द छिपा हुआ है, इसलिए यहाँ पे क्या होगा? रूपक अलंकार होगा। क्यों होगा? क्योंकि इसमें भी रूपी शब्द छिपा हुआ है। एक और उदाहरण से समझते हैं। वन सारथी चंद्रिका चादर ओढ़े, तो इसमें आइए खोजते हैं कि रूपक अलंकार क्यों है, वो रूपी शब्द कहाँ पे छिपा हुआ है। तो आइए देखते हैं। यहाँ पे देखिए चंद्रिका चादर, यानी कि चांद की रोशनी चादर की तरह फैली हुई है, यानी जो वन होता है रात में देखेंगे तो उसके ऊपर जो चांदनी होती है वह चादर के समान फैली हुई होती है, यानी चांद रूपी चादर। यहाँ पे देखिए रूपी शब्द मिल गया। चंद्रिका चादर में क्या छिपा हुआ है? रूपी शब्द, चांद रूपी चादर, इसलिए इसमें क्या हो जाएगा? रूपक अलंकार हो जाएगा। इस तरह से आप रूपक अलंकार को बहुत ही आसानी से समझ लेंगे और पहचान लेंगे और आंसर को टिक कर देंगे। आइए आप रूपक अलंकार को कॉन्सेप्ट से समझ लेते हैं। कहीं कहीं पर रूपी शब्द गायब हो जाता है तो वहां पे कॉन्सेप्ट से समझा जाता है। तो रूपक अलंकार का कॉन्सेप्ट ये होता है कि जहां पर उपमेय और उपमान में कोई अंतर ना दिखाई दे वहां पे रूपक अलंकार होता है। अर्थात जहां पर उपमेय और उपमान के बीच के भेद को ही समाप्त कर करके उसको एक कर दिया जाए वहां पे रूपक अलंकार होता है। यहाँ पर देखिए उपमेय और उपमान नए शब्द हैं, इसका टेंशन छोड़िए, अभी आपको समझ में आ जाएगा ये क्या होता है। दूसरे शब्दों में रूपक अलंकार को ऐसे समझिए कि जब गुण की अत्यंत समानता हो जिसके कारण उपमेय को ही उपमान बता दिया जाए, यानी कि उपमेय और उपमान में कोई अंतर ही न दिखाई दे, वहां पे रूपक अलंकार है। अगर आप काव्य को पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि दो वस्तुओं में जो तुलना की गई है उसमें कोई अंतर ही नहीं है, दोनों एक समान हो गई हैं। तो ऐसा जहां भी कंडीशन रहेगा वहां पे रूपक अलंकार हो जाएगा। इस बात को अगर आप उदाहरण से समझेंगे तो अच्छे से समझ जाएंगे। तो चलिए हम आपको उदाहरण से समझाते हैं। उदाहरण है, शशि मुख पर घूंघट डाले, आंचल में दीप छिपाए।
ये एक पद है। सबसे पहले इस पद का मैं आपको अर्थ बता देता हूँ। शशि मुख पर घूंघट डाले, आंचल में दीप छिपाए। ऐसे समझिए कि एक सुंदर नारी है, वह अपना आंचल नीचे की है, यानी अपना आंचल नीचे लटकाई हुई है।
ध्यान दीजिएगा, हम उस घूंघट में छिपे चांद की बात कर रहे हैं। उठाई ले घूंघटा, चांद देख ले, यही वाली बात है इसमें।
उसका चेहरा इतना सुंदर है, अगर कोई दूर से देखता है तो ऐसा लगता है कि जैसे उसमें से चंद्रमा की तरह रोशनी आ रही है, या उसको ऐसा लग रहा है कि कोई दीपक है और उसको कोई पारदर्शी चीज से ढका हुआ है, वहां से एक रोशनी आ रही है, ऐसा उसका मुख है। यानी कि उस महिला यानी उस नारी का मुख इतना सुंदर है कि हम अंतर ही नहीं बता पाएंगे कि वो चंद्रमा का मुख है या उस महिला का मुख है। यही इस बात में कहा गया है।
मतलब उस महिला का मुहावा इतना सुंदर है कि चंद्रमा भी उसके आगे फेल है। वाह भाई, फेंकने के भी हद होती है यार।
तो वो शशि मुख पर घूंघट डाले, आंचल में दीप छिपाए। शशि मतलब चंद्रमा, मुख मतलब चेहरा, चंद्रमा रूपी मुख। देखिए यहाँ पे रूपी शब्द आ गया, इसलिए इसमें क्या होगा, रूपक अलंकार हो जाएगा। आंख बंद करके रूपक अलंकार हो जाएगा इसमें। यानी कि यहाँ पे जो गुण है उसमें अत्यंत समानता हो गई है, जिसके कारण आप उसका भेद नहीं कर पा रहे हैं। यही है रूपक अलंकार का कॉन्सेप्ट। तो ऐसी कंडीशन आएगी तो आप आंख बंद करके रूपक अलंकार को टिक मार देंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो इसका जो लाइक बटन है उसको तुरंत ठोक दीजिए। दोस्तों हिंदी बहुत ही जबरदस्त सब्जेक्ट है, अगर आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको इसमें मजा आने लगेगा, क्योंकि मोदी जी ने एक बार कहा था ना, सब मजा मा। उसी तरह से आप हिंदी को अगर दिल से पढ़ना शुरू कर देंगे तो आपको लगेगा सब मजा मा।